कि लूए सेलें में सेलें कुमार्षिंग क्लास 10 के सोचल स्टिडी तिहास विजास के साथ पिछले टर्म पर मैं आपको ऑपको जो है इंडो चाइना के बारे मता रहा था इंडो चाइना के इत्याष रहा था किस दरा से इंडो चाइना में राश्टरोबाद आया और उस जिसी लोग थे वह यहां के लोगों से क्या उम्मीद करते थे वियतनामी लोगों से तो उसके दूसार उनुने बहुत सारे कारे के अब हम आज के कदमें देखेंगे कि शिच्छा में उन्होंने क्यों बदलाव किया शिच्छा को यह वहां के प्रमप्रागत शिच्छा थी वियतनाम की उसको उन्होंने बदलना चाहा और वह ब्यतनाम के दूंद को एक तरह से माड़न बनाना चाहते थे पढ़ा लिखा बनार चाहते हैं कि उनको पढ़े लिखे लोगों की जहुद्ती तो इसमें हम पढ़ाए हर और एक निश्चित तुकी पढ़ाने का निड़े निया अहर भी अताम निक मतलब वेताम के रहने वाले लोग के जैसे में इंडिया के रहने हुष फ्रेंच स्वोड की जगाढ़ जगाढ़ टी लिए ढमत सुग्षित करने के लिए ञां बायालक्थ उसी तर से वहां पर भी फ्रेंच स्कूल की अस्रापना की गई शिक्षिकों को नौग्री दी गई और अंततव बहुत सारे वेतनामी को वहां पर सिख्षित किया गया क्योंकि उन्हें एक पढ़े लिखे मजनूर की जरुद्वत्पी दुछा चारीज सिख्षा संस्कृति और परंप्रा को बंद्ध कर दिया गया क्यों कि वो नहीं चाचे थे यह चारीज सिख्षा और संस्कृति को जो है यह अपना है बल्कि वहां अपने देश की संस्कृति को उनके उपर थोपना चार करते हैं और इसलिए इस पूरों में प्रेंच वहांसा अनिवारिक कर दिया गया एक नए कारूं के तहस्त भी फ्रांस की संस्कृति को अपनाया उसे फ्रांस का नागरिक बना गया जो भी इस प्रांस की संस्कृति को बनाया उसको फ्रांस के नागरिक बना दिये गया लेकिन उस बिद्याकियों ने इसका बिरोद करना शुरू कर दिया क्योंकि सभी लोग इस कारूं से या इस बद्लाव से इस परिवर्तन से सामत नहीं थे इस अंतरब्रत्रा बहुत सारी नाल सुरू कर दिया और वहाँ के जेंता ने ने अहगे उसका बिरोद किया इस स्कूलों वेsर के इससकों और विद्याकियों या कि और और वहां पार्टि merchम्स का बिरोद किया गया जो गलतिया निकाल कर दोतीया गया उस पार्टिकर में क्या गल्भी थी ती उन शफीजों को दिखाये गया इसके तरी कि 1927 में एक घटना जो है घटी क्या रटना नटी यह रटना एक तरह से जो है नश्न पर आधारी थी और उसमें जो है गर पर दो आपारी टमें की चात्रा को जो है इसको पीछे बैठने के लिए आँ और यह बात उस मुआ यह बहुत ही नागवार बहुत ही खराआर दगा है उसके पीछे बैठने से मना कर थिया और वह जो क्लास स्कूल करके बाहर चल देगे तो यह घटने जो है क्या करते हैं स्वाइव नेटिव गल्स हाइज स्कूल में जो है घटी थी इसके तरीक साफ सफाई बीमारी और रोज मर्रा का प्रतिरोग यह अगला कभी पुगा मारा और हनुई पर प्लेग का हमला किस प्रकार हुआ प्लेग जो इस प्रकार की बीमारी है ब्रेक सपड़ेंगे साथ सभाई विमारी और रोजमर्रा प्रति रोज हनोई पर प्लेक का हमला है हनोई पाले जान नहीं है हनोई क्या है हनोई ये वियत नाम की राज़्थानी है और प्लेक का हमला प्लेक विमारी है जो चुहों से पहलती है और अंग्रेजों के जमाने बहुत जादे फिलेक निमानी गुआ करती थी फ्रांस में लोग वियत्नाम को माडन वियत्नाम बनाना चाहते थे इसके लिए राज़ानी हमोई का पुना ने पाड़ किया गया जो भी उसके पुराने इस्ट्रक्षर पिंशको बद्ला गया है कि यहां पर बने मकानों को आधनिक बनाये गया मतलब हर सुझा से उसको लेस किया गया तार तीसा हर मकानों में नियमित सीवर सुझा लगाए गई लेकिन बार आने पर यही तजराब जिससे सराव में घुच जाता था जिससे सराव में ब्यूवानिक प्लेव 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 की बिमारी जो रहा है अदोई में प्लेव जिससे चुओं की संख्या में गृद्धी हो गई और अब शीवर पाई चुओं के क्तेव का मैंना और आने जाने का रास्ता होने गया मतलब चुओं की बेतहासा गृद्धी अनोई के अंदर होने लिए इसके वाद आगे सरकार के सामने बहुत बड़ा सबस्या था इसने चुओं का धरकरवाया किस तरह से चुओं को चुओं को पकड़ने की सट्रिया उनीस उपीन में शुरू की गई हताब व्यतनामियों को कहा गया कि विए चुओं को मारें और चुओं को मारने के लिए प्रोप्साइब किया गया और इसके तहट यह निश्चित किया गया कि जो व्यतनामी जितना अधी सदिक चुः एक पर काम करना शुरू कर दिया जैसे कि एक घटना भारत में कोई थी अपेजू के जमाने में लेकिन लोगों ने इसको जो है एक तरीका बना लिया और लोग ब्लेक कोब्रा पालने मिलें और बाल करके जो है लोग लेकर के वहां पर पहुंचते थी और जब सरकार को पता चला तो उसके जो बंद कर दिया कुछ इसी तरह का काम जो है व्यतनाम के अंदर में जनता करना शुरू कर दी और यह चुनियम बना लिया कि चुहा पकड़ा पूंच काटा और शोड़ दिया क्योंकि सरकार न पाम में चुहों को लोग पकड़ते थे और उसका पूश काटते थे और प्रियुस को छोड़ देते तो ऐसा वह लोग किसलिये करते थे केवल फ्रांसीसी सरकार को चकाने के लिए या उनको परिशान करने के लिए लोग एक तरह से चाहदे थे कितना अधिक सदिक जो है फ् सब्सक्राइब निवेश्वांत का बिरोध फ्रांसीसी सयनिक ताकत के बढ़ पर सब्वेता और संस्कृति को भी बदलना चाहते और इसका जो है व्यत्राम के लिए बिरोध कर रहे थे क्योंकि फ्रांसीसी सरकार के दुआरा लगभक तीन लाख लोगों को जो है इसाई ब सब्सक्राइब बहुत जल्द समाप्थ हो जाएगा तो इस वज़से में उसका ब्रोध कर रहे थे जो कैथ्वरिक धर्म का और फ्रांसीसी सरकार के दो पर साब यतना में वड़ा था उसका वभी रोध कर रहे थे कि इसके जिससे देश के लोग बहुत पुरोधित हुए मतलब यह जो आंदोलन के इसको पुचल दिया गया था इस वज़से लोग बहुत ज्यादे पुरोधित हुए और फ्रांसीसी साजन का मुकर्वियोद करने लगे अतब 1947 में एक और आंदोलन शुरूगा और इस इंडोचाइना का इतियास कड़ रहा है इसलिए इसमें जो है आपको बड़े ही अज़िवोगरे नाम आएंगे नाम तर्टिड़े होंगे जिनको आपको याद रखना पड़ेगा तो होवा हाओ था जो इस आंदोलन का नाम और इस आंदोलन के जो स्थावक थे हूं इन फूसो थे हूं मैंठी ते पुरातर विचारों वाले थे और इसे साथ साथ यह जो है बालिका बढ़ों की ख्रीद पर पूलती ती या अपीम को सराफ को जो ब्यतनाम के अंदर बढ़ावा दिया था उसका यह बहुत जाने बि surviving के लिए जो हो रहे थे और इसी के लिए IING missionary जो आंकरार रहे थे और इनका ब्यतनाम के अंदर बहुत केजी के साथ जो है पिर रहा था और और इसका बहुत जाने परचार परियास किया और प्रांसेशी जो थे उन्हें पागल गुंजे करते थे मतलब उनको पागल गुंजित करना चाहिए और उनको पागल गुंजित करने के लिए उन्होंने क्या कि एक डाक्टर निक्ट किया और उन्हें निक्टर को पागल खाने घ्रेज दिया गया और यहां चला जिल्ए तो उनके देखने बीट में उस फ्रांसेशी जाने लगें लेकिन वह इतने जादे अपने मासर से या अपने बिचारों से उस डाक्टर को प्रभावित किये कि वह डाक्टर भी जो है एक लास्ट उनका अम्याई बन गया इसके बाद जो है फिर 1931 में दाक्टर ने मान लिया कि फूसो जो है पागल नहीं है और एक लास्ट उनको पागल खाने से निकाल दिया गया और उनको और के बहुत सारे समठ्टों को यह अपना सीवी में भेज दिया गया जिसे कांसिंट्रेशन के कहा जाए अचाहा है वहां पनको भेज दिया लेकिन इतना सब कुछ होने के बावजूद भी जो यह सापराजवाद के बुद्द जो ही भावनायची इन लोगों की वह सापराजवा क्योंकी बावज थाव दिया जाए बावजद